नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप सभी का स्वागत है न्यूज़क्लिक के शो डेली राउंडअप में। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य खबरों पर। देश और दुनिया में फिर से बढ़ रहे कोविड मामले, ओलंपिक अधिकारियों ने भी जताई चिंता। झारखंड, धनबाद में जज की दिन दहाड़े हत्या के मामले में तीन गिरफ्तार, हाईकोर्ट ने लिया संज्ञान। तमिलनाडु, ऑटो चालकों की मांग Ola Uber नहीं, सरकार ले नियंत्रण। और अंत में उत्तराखंड में हड़ताल स्थगित कर काम पर लौटे सफाई कर्मी। सबसे पहले बात कोरोना वायरस की। दूसरे लहर बीतने के कुछ ही समय बाद अब फिर से देश और दुनिया में भी कोविड के मामले बढ़ने शुरू हो गए हैं। जापान की राजधानी टोक्यो में ओलंपिक जारी है, मगर वहां भी मामले बढ़ने से ओलंपिक के अधिकारी चिंता में हैं। टोक्यो में पिछले 24 घंटों में 3000 से ज्यादा मामले दर्ज किए गए हैं। यह पहली बार है जब राजधानी में प्रतिदिन के मामले 3000 से ज्यादा दर्ज किए गए हैं। दुनिया के तमाम स्वास्थ्य संगठनों सहित WHO ने भी कोविड की तीसरी लहर की आशंका जताई है। भारत की बात करें तो देश के लगभग हर हिस्से में कोरोना संबंधित लॉकडाउन हटा दिए गए हैं, मगर यहाँ भी कोरोना के मामले हर रोज चालीस हजार के करीब देखने को मिल रहे हैं। उत्तर भारत में घूमने के लिए पर्यटकों को इसकी बड़ी वजह माना जा रहा है। नैनीताल, मनाली, मसूरी वगैरह में पर्यटकों की संख्या हर रोज बढ़ रही है। ऐसे में उत्तराखंड या हिमाचल में कोविड विस्फोट होता है तो काफी मुश्किल हो सकती है। आंकड़ों की बात करें तो देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के तिरालीस हजार पाँच सौ नौ नए मामले दर्ज किए गए। इसके अलावा कोरोना से आज दूसरे दिन भी 640 मरीजों की मौत हुई है, जिनमें दो सौ छियासी मरीजों की मौत महाराष्ट्र में हुई है और 131 मरीजों की मौत केरल में हुई है। और एक्टिव मामलों में 4,404 मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ पंद्रह लाख अट्ठाईस हजार एक सौ चौदह हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख बाईस हजार छह सौ बासठ लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित संतानवे दशमलव तीन सात फीसदी यानी तीन करोड़ सात लाख एक हजार छह सौ बारह मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर एक दशमलव दो आठ फीसदी यानी चार लाख तीन हजार आठ सौ चालीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की पैंतालीस करोड़ सात लाख छह हजार दो सौ संतावन डोज दी जा चुकी है, जिनमें से तिरालीस लाख बानवे हजार छह सौ संतानवे वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। झारखंड के धनबाद में चोरी के ऑटो से कुचले गए जज की मौत के मामले में पुलिस ने तीन संदिग्ध आरोपियों को गिरफ्तार किया है। ऑटो चालक समेत तीन आरोपियों की गिरफ्तारी गिरिडीह से हुई है। पुलिस ने ऑटो भी जब्त किया है। जज की मौत का मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया है। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष विकास सिंह ने शीर्ष अदालत के समक्ष मामले को रखा है और सीबीआई को जांच की मांग की है।
वहीं जज की मौत के मामले को झारखंड हाईकोर्ट स्वतः संज्ञान लिया है। कोर्ट ने सरकार से इस पर जवाब मांगा है। कोर्ट में डीजीपी ने कहा कि जांच के लिए एसआईटी का गठन किया गया है। इस पर उच्च न्यायालय ने कहा कि अगर जांच सही नहीं हुई तो केस सीबीआई को ट्रांसफर कर दिया जाएगा। बुधवार की सुबह जिला एवं सत्र न्यायाधीश उत्तम आनंद मॉर्निंग वॉक पर निकले थे। इसी दौरान रणधीर वर्मा चौक पर पीछे से एक ऑटो ने उन्हें बुरी तरह से टक्कर मार दी। घटना के बाद ऑटो चालक वाहन लेकर फरार हो गया। स्थानीय लोगों ने जज को अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उनकी मौत हो गई। वहीं पुलिस इस घटना को हत्या की एंगल से जांच कर रही है। जज कई संगीन मामलों की सुनवाई कर रहे थे। आशंका जताई जा रही है कि बदमाशों ने इस घटना को अंजाम दिया है। इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। पुलिस सीसीटीवी फुटेज के आधार पर जांच कर रही है। तमिलनाडु में फिलहाल कोविड के मामलों में गिरावट देखने को मिल रही है, जिसके मद्देनजर सरकार ने कोविड संबंधी लॉकडाउन को भी धीरे-धीरे हटाना शुरू कर दिया है। मगर स्कूल, कॉलेज, ऑफिस न खुलने की वजह से ऑटो चालकों को अभी भी काम नहीं मिलने की समस्या का सामना करना पड़ रहा है। ऑटो चालकों की समस्या की एक वजह यह भी है कि डीएमके सरकार ने महिलाओं के बसों का किराया मुफ्त कर दिया है, जिसकी वजह से ऑटो में महिलाएं काफ़ी कम जाती हैं। ऑटो चालकों के संगठन ने सरकार को इसका सुझाव देते हुए कहा कि Ola, Uber जैसे निजी खिलाड़ियों को की जगह सरकार को राज्य के परिवहन का नियंत्रण लेना चाहिए, जिससे ऑटो चालकों को भी उचित काम और आय मिल सके। महामारी के दौरान बढ़े पेट्रोल के दामों की वजह से भी कई ऑटो चालकों ने अपना काम छोड़ दिया है। उत्तराखंड राज्य के नगर निगम और नगर निकायों में पिछले एक सप्ताह से जारी सफाई कर्मियों की हड़ताल स्थगित हो गई है। सफाई कर्मचारी संगठनों ने यह फैसला उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी से वार्ता के बाद लिया है। फिलहाल सभी सफाई कर्मी अपने साफ सफाई के काम पर लौट गए हैं। सफाई कर्मियों के काम पर लौट आने से शहर में फैली गंदगी से आम लोगों को निजात मिली है और उन्होंने राहत की सांस ली है। उत्तराखंड के नगर निगमों, नगर पालिकाओं और नगर पंचायतों के सफाई कर्मी पिछले एक सप्ताह से कार्य का बहिष्कार कर हड़ताल पर थे, जिससे शहरों और नगरों में गंदगी के अंबार लग गए थे। साथ ही साथ बीमारी फैलने फैलने का खतरा भी मंडराने लगा था। समस्या बढ़ती देख मुख्यमंत्री धामी ने मंगलवार शाम को सफाई कर्मियों के संगठनों से बात की। मुख्यमंत्री के द्वारा कुछ एक मांगों को मानने के आश्वासन पर सफाई कर्मियों के संगठनों ने फिलहाल हड़ताल को स्थगित कर दिया और अपने काम पर लौट आए हैं। वहीं काम पर लौटने के बाद नगर निगम और नगर निकायों के सफाई कर्मियों ने हड़ताल के दौरान फैली गंदगी और कूड़े के ढेरों को साफ करना शुरू कर दिया है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।